राम राम भाई सारा ने और आज है डे अड़तीस मेरा 90 डेज स्टेरॉइड चैलेंज के साथ में। तो जय श्री राम सभी को। और मैंने भाई कई हनुमान जी के सामने हाथ जोड़कर प्रार्थना और उसके बाद की अपने डे की शुरुआत प्री वर्कआउट गोल कर मैंने पिया और एनर्जी का फुल टू सोर्स लेने के बाद अब मैं हूँ रेडी वर्कआउट के लिए। प्री वर्कआउट पीने के बाद में बहुत अच्छी एनर्जी आ जाती है, पंप आप देख सकते हैं। और फिर मैंने दोबारा हनुमान जी को नमन करा, मेरे गुरु हैं वही, क्योंकि वर्ल्ड के सबसे पहले बॉडी बिल्डर हैं। फिर मैंने वार्म अप स्टार्ट किया और वार्म अप स्टार्ट करने के बाद में स्ट्रेचिंग और ये सब, अगर आप एक्सरसाइज करते हैं और अगर आप पंद्रह मिनट का वार्म अप और स्ट्रेचिंग कर लेते हैं तो आप इंजरी से बचे रहते हैं। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप किसी भी पार्ट को ट्रेन करें, लेकिन अगर आपने वार्म अप नहीं किया, you are just, आप खेल रहे हैं, you are just playing with your muscles, तो मसल्स के साथ ना खेलें, खिलवाड़ ना करें। और मुझे लेना है आज थाई का वर्कआउट, तो मैंने फ्री squat कर दी चालू वार्म अप के साथ में ही। और वार्म अप का एक अच्छा सोर्स हो सकता है, आप क्रॉस ट्रेनर ले सकते हैं, ट्रेडमिल ले सकते हैं, साइकिलिंग ले सकते हैं, और फिर बीच बीच में पोज दे के ब्लड सर्कुलेशन बिल्कुल एक्टिव करके अपना रेडी करके मसल्स को कि मुझे करना है वर्कआउट। और नेक से लेके और आपके फीट्स तक पूरा स्ट्रेचिंग करने के बाद में फ्री स्क्वाट्स के साथ पूरा थाई को थका कर महसूस करा के कि अब आप पे पड़ने वाला है बर्डन। तो मैंने हैक squat से की शुरुआत। हैक squat लेते वक्त हमेशा एक चीज़ आप याद रखें कि आपकी लोअर बैक पे इंजरी की संभावना बहुत ज़्यादा बनी रहती है, तो बिल्कुल आर्च रखें लोअर बैक को, जितनी स्ट्रेट रखेंगे और जितना डीप जाएंगे उतना ही आपकी थाई के लिए बेनिफिशियल वर्कआउट है ये। इस वर्कआउट को नज़रअंदाज ना करें, आप अप्लाई करके देखें और बिल्कुल डेप्थ तक बिल्कुल डीप जाएं, बिल्कुल squat पूरी करें। और उसके बाद मैंने फिर लेग प्रेस स्टार्ट किया। लेग प्रेस एक बहुत अच्छा वर्कआउट है आपकी थाई को स्ट्रेंथ देने के लिए, साइज गेन करने के लिए, लीन मसल क्वालिटी मास बनाने के लिए। इस वर्कआउट को आप करते हैं तो थाई स्ट्रेंथन होती है आपकी। और फिर मैंने ये देखी किस तरीके से पूरा अपना कोशिश की लास्ट देने की, स्लो एंड इफेक्टिव वर्कआउट किया मैंने आज। बहुत इफेक्टिव वर्कआउट के बाद बहुत थकान हो गई थी मैं। उसके बाद मैंने जाने के बाद एक्सरसाइज के बीच में मैं इंट्रा वर्कआउट लेता हूँ, तो मैंने लिया एल आर्जिनिन। एल आर्जिनिन बहुत अच्छा सोर्स हो सकता है, एक्सरसाइज से पहले भी लेते हैं, लेकिन मैं एक्सरसाइज से पहले प्री वर्कआउट ले लेता हूँ तो ज़्यादा बीपी हाई हो जाता है। और उसके साथ मैंने एल आर्जिनिन के साथ में बी सी डबल ए और ई डबल ए मिक्स करके लिया, जो कि मुझे बहुत पर्सनली अच्छा लगता है। एक्सरसाइज के बीच में एक फ्लेवर भी मिल जाता है और पीने में गर्मी का टाइम है तो वाटर इनटेक भी बढ़ा रहता है, आप डिहाइड्रेशन से बचते हैं। और उसके बाद ये देखिए मैंने मिला लिया अपना जूसी फ्लेवर रेडी किया, मिक्स फ्रूट है मेरा ये फ्लेवर, और इसके साथ एक्सरसाइज करने का मज़ा ही दुगना हो जाता है। फिर मैं लग गया लेग एक्सटेंशन पे। लेग एक्सटेंशन वर्कआउट एक्चुअली बहुत इफेक्टिव वर्कआउट है। Again I am telling you that कोई भी वर्कआउट मैं करूं, लेकिन मैं थाई के वर्कआउट में इसे कभी मिस नहीं करता हूं, क्योंकि ये बहुत ही प्यारा वर्कआउट है आपके नी सपोर्ट के लिए। तो इस वर्कआउट को हमेशा करें, क्वाड मसल को स्ट्रेंथ देने के लिए बहुत अच्छा वर्कआउट है। लेग एक्सटेंशन में मैंने आज एक वेरिएशन और ट्राई करा। जब आप करते हैं इस वेरिएशन को तो एक्चुअली बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत बड़े बड़े प्रोफेशनल भी इसे इस्तेमाल करते हैं। जब हम बिगिनिंग पोजीशन से दोबारा वेट को लिफ्ट करते हैं तो बहुत प्रेशर लगता है, और इस प्रेशर को हर रैप में महसूस करना एक बहुत उम्दा लेवल का एक्सपीरियंस होता है। ये देखिए आप यहाँ स्टार्ट किया, उसके बाद एंड, फिर अगेन स्टार्ट। ये पुश के अंदर जो ताकत लगती है ना, पुश एंड प्रेस, बहुत इफेक्टिव workout वे है ये। तो मैंने आज ये अप्लाई किया मसल्स को पूरा ताबड़तोड़ तरीके से तोड़ने के बाद में फिर मैंने हैमस्ट्रिंग को ट्रेन किया। और हैमस्ट्रिंग ट्रेन करने के लिए एक्चुअली डंबल्स के साथ बड़ा इफेक्टिव वे लगता है मुझे ये। इसमें इतनी ज़्यादा मतलब खिंचाव पड़ता है हैमस्ट्रिंग पे, आप सब अप्लाई करके देखें। मैं मात्र कह नहीं रहा हूँ, अगर आप करते हैं तो बहुत आपको बहुत प्यारा रिजल्ट आने वाला है। और इसमें आपकी लोअर बैक स्ट्रेट रहेगी और हल्का सा नी बैंड होंगे और उसके बाद जो स्ट्रेच आएगा बहुत गजब लेवल का आएगा। और इस workout को कंप्लीट करते करते मेरी हालत हो गई थी बुरी और मैंने इसके भी चार सेट लिए और कंप्लीट करने के बाद में फिर मैंने काफ्स का ध्यान दिया। काफ्स का workout कंप्लीट किया मैंने और काफ्स के अंदर में भी मैंने 40-40 रेपिटेशन के चार सेट किए। ये workout इतना ज़्यादा इंटेंसिवली किया मैंने आज थाई का कि स्वेटिंग से मेरा हो गया था बुरा हाल। और फिर workout को ख़त्म करने के लिए बस मैं सोच रहा था कि कब ख़त्म हो थाई डे, और बिल्कुल वो कहते हैं ना बुराई डे, बिल्कुल वैसा था। फिर पोजिंग करके मैंने किया आज के दिन का एंड। तो मेरे दिन का workout होता है ख़त्म। और उसके बाद मुझे लगा कि अभी कुछ रह गई है बाकी, तो बाकी कसर मैंने पूरी की एब्डोमिनल workout के साथ। एब्डोमिनल्स के workout के लिए मैंने लेग रेज लिए सिटेड, और लेग रेज लेने के बाद में फिर मुझे लगा कि अब लेग रेज से खाली बात नहीं बनेगी, तो फिर मैंने हाफ क्रंचेस किए। तो हाफ क्रंचेस 200 रेपिटेशन किए 50-50 के चार, और लेग रेज किए मैंने 50-50 के चार। इस तरीके से एब्डोमिनल का मैंने workout कंप्लीट करा आज अपना।
डे 38 किया and thank you so much for watching. Please show me your love to subscribe the channel.